लेयर 2 की लेयर 3 के साथ मैपिंग कर वाते हैं अगली कैप आधी है हमारे पार, इसको कहते हैं ग्रेट्वास् आर, बाद जब ot आर्ब आजाते हैं के सिम्पल यह जो I.T. है इसको हम इसको हम बोलते नहीं है, I.T. को हाइड कर दे तेハं तो ग्रेट टwarz आर भी कह जाता है इसको डेट ट hormone कहते हैं तूर नान चलते हैं और ऑर शॉर्ट को कहते हैं गार्ठ गार्ठ ए Americanogen अब देखर होता रू बहुत करती है जब आपकि डिवाइस को आईपी मिलता है आपकी डिवाइस को आई-पी मिलता है तो गार्ब बैकेंड पे यह देख रहो होता है कि आपका अपनी आई-पी के नेटवर के अंदर किसी और आई-पी के साथ कॉन्फिलिक्ट ना हो ठीक है अनॉर्मल होस्ट विल आलवेश सेंड आउट अगार्ब रिक्वेस्ट आफ्टर दा लिंक गोज अब और दा इंटरफेस इनेबल जैसे ही आपने अपना कंप्यूटर आन किया आपकी पोर्ट आन होई इंटरनेट की और आपकी पोर्ट को जब आई-पी मिला आई-पी अड्रेस मिला तो उसी लम्हें आपको गार्ब वर्ट करेगा और यह देखेगा कि यह अड्रेस जो है वो नेटवर्क के अंदर डुप्लिकेट ना हो डुप्लिकेट आई-पी अड्रेस में भी असाइन इने सिंगल नेटवर्ट हो सकता है duplicate IP आपको assign हुआ हो तो यह आपको error देदेगा IP conflict का आज कर DHCP environment है तो duplication of IP के errors बहुत कम आते हैं Windows XP जब मैं use करता था उस वकद बहुत ज़्यादा duplication IP के error आते थे और हमें एक yellow color का message pop-up होता था हमारा और लिखा बाता था IP conflict अगर जो बच्चे पुराने हैं Windows XP के दोर के हैं यह मैं बात बता रहा हूँ 2010-11 की सब Windows XP बहुत होती थी और उस time यह duplication IP का बहुत error आता था आज कल जब से Windows 8 आई है Windows 7 में मैंने कभी यह duplication IP का error नहीं देखा हाँ अगर आप खुद network के बना रहे हैं और आप देखना चाहते हैं यह error तो एक ही network पे दो devices को same IP दे रहें तो आपको error आजएगा तो यह basically guard use होता है just discover करने के लिए IP address का conflict को resolve नहीं करेगा यह यह आपको just बताएगा CP की service run करें दुबारा on करें ताके वो दुबारा कोई नया IP गैट कर सके तब यह मसला हो जाता है लास्ट आर्प की टाइप है इसको कहते हैं inverse आर्प एक reverse आर्प थी अब यह एक inverse आर्प आई है पास destination device का destination device का Mac address find करना होता है यह IP address find करते हैं layer 2 की layer 3 के साथ mapping करवाते है ठीक है अगर मैं in short बताऊं के layer 2 की layer 3 के साथ mapping होती है reverse आर्प के अंदर जो simple आर्प होती है उसके अंदर क्या होती है layer 3 की layer 2 के साथ mapping होती है विकास आपके पास IP होता है और आप Mac resolve करवाते हैं अभी हम बात करने लगें inverse आर्प inverse आर्प के अंदर भी layer 2 की layer 3 के साथ mapping है लेकिन इसके अंदर layer 2 के उपर आपके पास Mac होता है और IP resolve करवाते हैं inverse आर्प के अंदर आपके पास layer 2 के उपर DLCI काम करते हैं अब यह DLCI क्या चीज़ है data link connection identifier यह frame relay technology में जूद होते हैं frame relay WAN की technology है WAN network की और यह उसके अंदर हम यूज करते हैं मुता basically क्या है let's suppose यह आपका region है और यह आपके let's suppose यह पाकिस्तान है ठीक है अब पाकिस्तान से जैसे ही traffic ने बाहर निकलना है there are number of options चाइना वाली साइट पे जाना चाह रहे हैं इंडिया वाली साइट पे आपकी request जा रही है या अफगानिस्तान वाली साइट पे जा रही है so it depends so when basically when की technology frame relay इसके उपर DLCI काम करते हैं और यह basically क्या करते है कि आपने अगर चाइना वाली साइट पे जाना है तो इतने ज्यादा mag addresses भेजने की या वहां से लाने की जूरत नहीं है आप हर साइट का एक number लिखने है यह basically आपका यह जो इस साइट का van link है हर link जो different countries की तरफ जा रहे है उसके उपर different DLCI assign हो जाते हैं mean हो सकते है DLCI number 1 इस साइट का हो DLCI number 10 इस साइट का हो DLCI number 11 इस साइट का हो अब जब आपके पास DLCI number हो और आपने उस host का IP resolve करवाना हो again layer 2 से layer 3 की mapping है तो फिर आप inverse art को use करते हैं ठीक है basically दोनों के अंदर यह फरक है तो याद रख लेने reverse art और inverse art similarity के हैं layer 2 तो layer 3 की mapping है लेकिन फरक यह है कि इसके अंदर MAC address होता है IP resolve करवाते हैं इस case में आपके पास DLCI होता है और आप IP resolve करवाते हैं अजर करते हैं अजर के लेकिन करते हैं आप तो यह है